Button Dabao Desh banao, Network 18 का ये इनिशिएटिव इन इलेक्शंस में, और यहाँ पर हम Network 18 के सब साथी मिलकर बैठ के बात करने बैठे हैं कि भाई ये जो चुनाव जो चल रहा है इसमें हमारा कैंपेन है, देश भर में और अवेयरनेस कैंपेन्स चल रहे हैं, उनका असर कितना हो रहा है, कहाँ हो रहा है, नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है, और जहाँ नहीं हो रहा है वहाँ पे क्या करना चाहिए। हमारे साथ बी वी राव साहब हैं, भूपेंद्र चौबे हैं, पल्लवी घोष हैं और अमिताभ सिन्हा हैं। राव साहब, ये बताइए कि 2014 के मुकाबले जहाँ जहाँ हुआ है, 2014 के मुकाबले 2019 में लगभग वैसा है, लेकिन मुंबई में थोड़ा सा जंप है। अब सवाल ये कि ये जंप क्या काफ़ी है? जंप भी थोड़ा सा ही है, 54% तक ही पहुंचा अभी।
जंप तो काफ़ी सब्सटैंशियल है, फ्रॉम 41 टू 51 और 54।
41 टू 51, 2009 से 2014 गया, आप 51 से 55, 54 पॉइंट समथिंग।
ओके, अच्छा ठीक है, 51 हाँ। So I think it's positive, seems like थोड़ा बहुत असर पड़ा है, जो जितने भी हमने चलाई और बाकियों ने चलाई, ईसी ने भी बहुत अभियान चलाया इसका बड़ा सा लग रहा है कि हुआ है। मगर मुझे अप फ्रंट में ये कहना चाहता हूँ कि ये एक अजीब विडम्बना है कि ये जितने भी इनिशिएटिव्स लेते हैं हम, ये शहर के लोगों के लिए है, जो एजुकेटेड लोग हैं उनके लिए होते हैं। जैसे पल्लवी अभी, अभी पहले कह रही थी, विलेजेस में percentages are much higher and villages में औरतें जो हैं सज धज के जाती हैं।
मतलब अवेयरनेस कैंपेन हम चला रहे हैं शहरों के लिए और बढ़ रहा है।
अवेयर अवेयरनेस, हाँ, अवेयरनेस शहरों के लिए क्यों हो रहा है?
हाँ,
And already always we think that the educated are better aware.
Hmm,
I think this, this is the saddest part of the, uh, Indian, uh, ये रियलिटी कि ये सब ये इनिशिएटिव्स जो हैं
मतलब फिर ये अवेयरनेस कैंपेन नहीं है, ये रिमाइंड करा रहे हैं हम उनको।
नहीं, मैं देखिए, मैं, मैं, मैं वेंकट से मैं पूर्ण रूप से सहमत इससे नहीं हूँ, क्योंकि ये कहना कि जो पढ़ा लिखा तबका है वो आ ही नहीं रहा है या वो उत्साहित नहीं है वोट की पूरी प्रक्रिया को लेकर, मेरे ख्याल से हमें मुंबई और मुंबई, बैंगलोर में भी हैदराबाद, आप अगर इन तीन शहरों को अलग रख दें, दिल्ली में जब मतदान होता है तो दिल्ली में हमेशा चौहत्तर पिचहत्तर परसेंट से ऊपर ही रहता है।
हाँ,
अगर आप पिछले दो तीन चुनाव की बात करें तो मुझे लगता है जो, जो अभी देखिए जो चौथे चरण में जो हुआ, हमने देखा पश्चिम बंगाल में पोलिंग बूथ के बाहर अफरा तफरी का माहौल था, वहां पर वायलेंस हो रहा था, लेकिन फिर भी लोग बड़े आराम से पंक्ति बनाकर लोग खड़े हुए थे अपना मत डालने के लिए। और वहीं जब मुंबई में जब वोटिंग हो रही थी, लोग वोट डालने के लिए बाहर नहीं आ रहे थे। तो अगर आप उसका, अगर आप एक विजुअल स्वरूप आप देखें कि जहां पर लड़ाई झगड़ा हो रहा है वहां पर लोग फिर भी आ रहे हैं मत डालने बंगाल में, और मुंबई जैसे शहर में लोग नहीं आ रहे हैं, तो मुझे लगता है कोई मुंबई संबंधित समस्या तो जरूर है जिसके बारे में हमें चर्चा करनी
ये
नहीं, मैं, मैं,
चाहिए।
ऐसा तो नहीं, ऐसा तो नहीं कि मुंबई जैसी जगहों पर, मुंबई बैंगलोर, कि यहाँ पर कोई भी सरकार आए ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता लोगों
मेरा इशारा
बिल्कुल।
को, लेकिन बंगाल में कोई सरकार आए फ़र्क पड़ता है बिकॉज़ ग्रास रूट्स तक इन्वेस्टेड है आदमी सरकार के किसी न किसी अंग से।
दो चीज़ें हैं सर।
देखिए साहब, ऐसा है कि आप मुंबई में जाएं, अगर आपको अगर ड्राइवर चाहिए, आप पैसा दीजिए, शिवसेना है, बीजेपी है, कांग्रेस है, कोई फर्क नहीं पड़ता है।
हम्म।
हम्म।
आपको पानी पीना है, प्राइवेट है, आपको पेट्रोल पंप पे जाना है, वो भी सब प्राइवेट है। एक एक ना एक धारणा बन गई है किशोर, बैंगलोर मुंबई में खास तौर पर मैंने देखा है कि कोई फर्क पड़ता ही नहीं, जो आए जो जाए
मैं
तो
पैसा खर्चा करिए,
मैं मैं
ये हाँ हाँ।
काम कराइए,
वो जो ट्रेडिशनल माई बाप सिंड्रोम होता है ना, आप छोटे शहरों में जाओ और गाँव में जाओ, वो लोग अभी भी सरकार को सरकार समझते हैं, माई बाप समझते हैं, सोचते हैं कि छोटी छोटी प्रॉब्लम हो, मैं बीमार हूँ, मुझे हॉस्पिटल लेके जाना है, मुझे दवाई खरीदना है, मैं जाता हूँ अपने एमपी एमएलए के पास या जो हमारे जिला अधिकारी है उनके पास है। वो डिपेंडेंस जो सरकार पे है वो बहुत ज़्यादा है छोटे शहरों में और गाँव में, इसलिए वो ज़्यादा वोट देना चाहते हैं, उनके लाइफ में बहुत फ़र्क पड़ता है।
तो इसलिए तो इस, इसलिए उनका वोट
वही पॉइंट मैं आगे ले रही हूँ। मुंबई जैसे शहर में चलता है, एटीट्यूड है, क्या ज़रूरत है, सरकार की ज़रूरत नहीं, हम तो खुद कर लेंगे।
तो मुंबई जैसे शहर में फिर क्या करना है उनको वोटिंग परसेंटेज बढ़ाने के लिए?
और शहरों में education confuses you, education confuses you about what कि ये पार्टी अच्छा नहीं है, इसने काम नहीं किया, किसी ने नहीं किया तो मैं क्यों जाऊँ, राइट। मगर रूरल एरियाज में बहुत कम ऐसा पा, पाएंगे आप कि वोट नहीं डालने गए। हालांकि जब कोई ब्रिज उनको चाहिए था नहीं बना या ऐसा कुछ हो तो होते हैं, प्रोटेस्ट होते हैं, वो बॉयकॉट होता है, वो वो मैं मना नहीं कर रहा हूँ, बट आमतौर पर जितने भी लोग हैं वहाँ पे वोट डालने जाते हैं।
वो वो बॉयकॉट भी होता है, वो कुछ कुछ गांव में होता है।
और जो 60, 70, 80% होता है वो इसीलिए है कि जो मेल्स जो हैं वो शहरों में काम कर रहे होते हैं और उनको बार बार जाना मुश्किल होता है। मगर ये जो शहरों में जो ड्राइवर और जितने सर्विस क्लास के लोग हैं वो ज़रूर पंचायत के इलेक्शन के लिए जाते हैं। आप अपने अपने इर्द गिर्द किसी से भी पूछ लीजिए। सो उनमें जो है, जो the power of the vote, the trust that this vote will change something for me is much higher than या
हम्म ये बॉयकॉट भी तो इसीलिए होता है ना गांव में कि बॉयकॉट बॉयकॉट में भी यही
बॉयकॉट में भी पॉइंट होता है।
एग्जैक्टली जी।
पॉइंट है कि वो प्रेशर टैक्टिक है कि भैया आप करवाइए नहीं तो हम वोट नहीं दे रहे।
बिल्कुल बिल्कुल, यही तो मैं कहना चाहता हूँ। मुंबई और बेंगलोर को आप भारत नहीं मान सकते।
बाहर नहीं मान सकते।
भारत बहुत बड़ा है, विशाल है, और हमारे लोकतंत्र की खूबसूरती यही है कि गांव से महिलाएं भी निकल रही हैं, अगर उनको लाने की व्यवस्था भी चुनाव आयोग कर रहा है अगर पोलिंग स्टेशन पर, तो ये हमारे लोकतंत्र की खूबसूरती है और उनकी बिल्कुल, वो गांव वाला जानता है, शहर वाले भी जानते हैं।
यानी उनको उनको पता है कि बटन दबेगा तब देश बनेगा। 2009 से 2014 में बड़ा जंप देखा गया। 2011-12 में इलेक्शन कमीशन ने इलेक्टोरल रोल्स को क्लीन अप करना शुरू किया था। वो पर्चियां बनी थी जिनमें फोटो लगी हुई थी, उसके वजह से काफ़ी लोग जो हैं जिनके नाम एक्स्ट्रा थे रोल्स में, या तो बोगस थे या वहां से जा चुके थे, उस कॉन्स्टिट्यूंसी में नहीं थे, वो सब साफ हुआ था। इसकी वजह से परसेंटेज ज़्यादा आपको लगा, असल में उतना ज़्यादा बढ़त नहीं हुई थी। मतलब आप अगर आप साठ लोग वोट दे रहे थे तो आप कह रहे थे भाई सौ में से साठ वोट दे रहे हैं, वो असल में नब्बे में से ही साठ वोट दे रहे थे।
नहीं, इलेक्टोरल रूल्स की रिवीजन तो देखिए वो तो स्पष्ट तौर पर हुई है और उसी के कारण आपको बहुत से प्रदेशों में आपको
नहीं, पर 2009 से 2014 में फर्क दिखा, उसके बाद उतनी ज्यादा रिवीजन मतलब जरूरत नहीं पड़ी है।
बिल्कुल दिखा। नहीं, मैं मुझे देखिए मुझे मुझे लगता है कि
हम्म।
अब तो इंक्रीमेंटली होगा।
ना हम आप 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 अगर मुंबई, बैंगलोर और हैदराबाद, इन तीन शहरों को आप हटा दीजिए, उसके बाद आप चाहे नागपुर में जाएं या या आगरा में जाएं या किसी भी बड़े शहर में आप जाएं, तो आप देखेंगे कि कमोबेश मत प्रतिशत जो है वो बढ़ रहा है, वो ग्राफ वो लगातार बढ़ रहा है,
हाँ। हम्म। हाँ बढ़ रहा है थोड़ा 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 बढ़ रहा है।
एग्जैक्टली मैं
थोड़ा थोड़ा ही
हाँ हाँ
ये कहने वाला
बढ़ रहा है, जो भी बढ़ रहा है।
हम्म।
ये जो तीन शहर हैं यहाँ पर मुझे लगता है हम लोग इसको आईटी कैपिटल बोलते हैं, फाइनेंशियल कैपिटल बोलते हैं, शायद पैसा ज़्यादा या लोगों को लगता है कि एक सेंस ऑफ डिसइल्यूजनमेंट है, कोई भी आए जाए कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसलिए यहाँ पर मत प्रतिशत जो है घटता
और थोड़ी
नहीं हाँ हाँ।
दिखता है।
बहुत गर्मियों के चलते भी थोड़ी पोलिंग परसेंटेज गिरता है। ये मानो कि गांव में भी हो, कस्बों में भी हो, एक बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो मैं मैं मैंने भी पाया कई बार हम लोग गांव में देहातों में अगर पोलिंग स्टेशन जा रहे हैं तो ये, ये बहुत बड़ी इशू होती है
नहीं पर नहीं भाई 2004 में भी मई था 2009 में भी मई था ये
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ना।
मई में ही हो रहा है ना लोकसभा लोकसभा इलेक्शन तो मई में ही हो रहे हैं लोकसभा इलेक्शन तो मई में ही हो रहे
सुबह सुबह पहुंच जाते हैं गाँव में, तो फिर सुबह पहुंच।
ऐसा है कि अमिताभ बच्चन, ऐश्वर्या राय और और शाहरुख खान और अक्षय कुमार ये सब जो हैं बड़े बड़े स्टार में देख रहा था कि सब लोग जा रहे थे, सब ट्विटर पे अपनी उंगली भी दिखा रहे थे कि ये देखिए साहब हमने कर दिया, हमने वोट।
हैं। हम्म।
कहीं
नहीं ये एक ये एक
नहीं
एक ब्रांड
अच्छी
बट
एम्बेसडर बनने का जो प्रयास था वो विफल हो गया मुझे लगता है मुंबई के लिए।
मगर मगर ये सब हम नकारात्मक तरीके से नहीं देखना चाहिए। ये ये सब जो इनिशिएटिव्स हैं इनके बहुत फ़र्क
हाँ फायदे फायदे
बहुत फर्क फायदे हैं।
पड़ा है, काफ़ी फ़र्क पड़ा है।
हाँ हाँ। एक एक बात तो है कि हम्म
ये मानिएगा कि just to maintain the polling percentage is a very big thing in this country. So don't let us not undermine.
और you know ये थिंग जो इनिशिएटिव्स है, कॉफी शॉप्स डिस्काउंट दिखा रहे हैं कि आप हमें दिखाइए, ये भी बड़ा interesting, I think it's part of the
या exactly, so let's not undermine that
ये तो ये तो पल्लवी मैंने खुद देखा है नागपुर में, मैंने मैंने खुद नागपुर में देखा।
strategy, बड़ा इंटरेस्टिंग बात है, ये पहले कभी नहीं हुआ।
नागपुर में सुबह सात बजे मैं होटल से उतर के सड़क पे वॉक कर रहा था, जो छोटे छोटे ठेले वाले जो चाय बेचते हैं, नोटिस लगाया हुआ है मराठी में कि अगर आप मतदान करके आ रहे हो, अपनी उंगली दिखा रहे हो इस इंक के साथ, हम आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट देंगे।
कहीं ना कहीं ना शायद वोटिंग के पूरे प्रक्रिया को अगर इंसेंटिवाइज किया जाए कि आप डालिए, उससे ये होगा, सरकार तो जो बनेगी नहीं बनेगी वो एक अलग बात है, लेकिन आपके अपने रोजमर्रा के जीवन में आपके खुद के लिए, अब जैसे अमेज़न में होता है ना कि आपको एक गिफ्ट कूपन मिल गया, आपको कुछ उस टाइप से में भी शायद सोचना पड़ेगा सरकार क्या गिफ्ट कूपन दे सकती है अमिताभ जी,
to think of all that.
लेकिन
<laughs> ये सोचना पड़ेगा।
अब लोकतंत्र में गिफ्ट कूपन देना फिर आप
इसमें ये ब्रेक ये ब्रेक में सोचते
Poll
वोटरों को लुभाने वाला काम हो
हैं ब्रेक
नहीं, पोल
जाएगा वो।
में सोचते हैं हमारा ब्रेक का टाइम हो रहा है तो थोड़ा सा इसको ब्रेक में सोचते हैं भाई कैसे इसको और बढ़ाया जा सकता है जब आज के ज़माने में पूरा बायोमेट्रिक्स हो गए हैं, फिंगरप्रिंट सब आप पहचान सकते हैं, तो डिजिटली किसी तरीके से वोट दे दें तो शायद शायद लोग ज़्यादा वोट देने चले जाएं।
वायलेशन हो जाएगा।
लेकिन फिलहाल तो अभी ईवीएम और बैलेट पेपर के झगड़े में फंसा हुआ है देश। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद लौटते हैं। Button Dabao Desh banao, Network 18 का इनिशिएटिव जिस पर हम बात कर रहे हैं और ये बात कर रहे हैं इन चुनावों के बीच की अब और कैसे इस वोटिंग परसेंटेज को बढ़ाया जा सकता है, कैसे लोगों की भागीदारी और बढ़ाई जा सकती है इन चुनावों में। भूपेन ने जिक्र किया कि इंसेंटिवाइज किया जाए या पीनलाइज किया जाए, क्या ये कोई सोल्यूशन दिखता है आपको जब यहाँ पर बैलेट पेपर और ईवीएम का ही झगड़ा चल रहा है फिलहाल तो?
बस सरकार तो नहीं कर सकती ये बात, ना चुनाव आयोग ये बात कर सकती है। और लेकिन हम लोग जो कह रहे थे ना प्राइवेट सेक्टर के बेसिस पे होता है, लेकिन मुझे नहीं लगता शहरों में उतना काम करेगा। अब आप मुंबई के किसी बंदे को बोलो कि देखिए अगर आपने वोट किया तो आपको कॉफ़ी कैफे डे में एक फ्री कॉफ़ी मिलेगा, आई डोंट थिंक उनके लिए ये प्रलोभन होगा।
एक दिन ज्यादा छुट्टी मिली तो आप वोट डालिए, एक दिन ज्यादा छुट्टी उसके बदले।
इसके लिए तो तो
संभव
अरे लोग
फिर चार दिन के ब्रेक के लोग सब चले
है क्या?
किशोर लोक लोकतंत्र हमारा है मजबूत लोकतंत्र हमारा है फिर इंसेंटिव क्यों देना?
जाएँगे जो मुंबई के साथ हुआ।
हमें तो खुद जागना पड़ेगा ना भाई।
मैं
आप
लो, लो, लोग
हाँ।
आप वयस्क हो आपको यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज है आपको जाकर वोट देना है।
जैसे आप कह रहे थे
अगर आप वोट नहीं दे रहे हो तो आप क्या उदाहरण पेश कर रहे
और
और आप जो विदेश की
हैं?
नोटा है ना आप वो वाला वो वाला आर्गुमेंट भी नहीं है आपके पास नोटा है भाई हमें नहीं हमें किसी को नहीं देना तो आप जाके नोटा
बात कर रहे थे ना किशोर, मुझे लगता है नहीं, लेकिन आप जो विदेश की
ये तो
दबा दीजिए।
बात कर रहे थे वहां पे इनकलकेट भी किया जाता है ना बचपन से, ये भी बोला जाता है कि ये आपका डेमोक्रेटिक राइट है, you should do it.
नहीं इंसेंटिव लोकतंत्र में पेनलाइज करने की बात सोच ही नहीं सकते।
हम्म।
और हमारे यहाँ हाँ,
प्लस बुनियादी सवाल ये हो जाता है ना कि पेनलाइज करो या इंसेंटिवाइज करो तो फिर डेमोक्रेसी का हाल मतलब क्या है
ये ये
हाँ।
कि आप
डेमोक्रेसी है लोकतंत्र यहाँ पेनलाइज क्या करोगे? आप अगर आप प्रलोभन दोगे तो फिर फंसोगे आप।
तो फिर अच्छा मुझे ये बताइए आप लोग कि मान अभी महाराष्ट्र में देखिए अभी असेंबली चुनाव जो होगा विधानसभा का अभी तीन महीने बाद, अगर उसमें भी मान लीजिए वोटिंग परसेंटेज पचास पचपन साठ परसेंट ही रहा, तब फिर हम क्या करेंगे? तो भी हम यही सोचेंगे कि नहीं लोकतंत्र है साहब, बिल्कुल है लोकतंत्र, लेकिन सवाल ये है कि अगर एक समस्या कहीं दिख रही है आपको, हम या तो बैठे रहे कि ठीक है समस्या है झेलिए उसको।
नहीं तो वो मैं
लोकतंत्र तो मजबूत है, लेकिन एक ये जो एक जो समस्या बन गई है, और मैं वाकई में कह रहा हूँ समस्या बैंगलोर में क्या 50 परसेंट से कम, साउथ बॉम्बे में 45 प्रतिशत वोट, साउथ बॉम्बे जैसी जगह
बट वो लोग तो प्रलोभन देके फिर भी नहीं जाएंगे, उनको जरूरत शायद है ही नहीं।
और जिन नहीं नहीं जिन
में 45 प्रतिशत
नहीं,
जगहों के आप नाम ले रहे
मत है,
बट शायद भूपेन उनको नहीं चाहिए वो फ्री कॉफी।
हैं ये जो बड़े शहर हैं ये बड़े बड़े शहर हैं इनको असली जो इनकी डिमांड्स होती हैं ये जो इनकी असली प्रॉब्लम्स होती हैं नहीं वो तो म्यूनिसिपल होती हैं और म्यूनिसिपल में तो ये और कम जाते हैं।
वो सरकार शायद पूरा भी नहीं कर सकती। बिल्कुल बिल्कुल
नहीं, ये सब डिबेट हु, हुए हैं पहले कि you deny them of services, पानी नहीं दो, बिजली नहीं दो, क्या ये सब हो सकता है?
नहीं। इससे पहले कि आप आप पीनलाइज करने से पहले मुझे इस पीनलाइज करने से पहले मुझे लगता है कि आप इंसेंटिवाइज करने के बारे में अगर सोचे तो भाई हर किसी को अच्छा
डेमोक्रेसी है फाइनली कैसे करेंगे पेनलाइज, क्या होगा?
आप क्या
सोचना अच्छा लगता है।
नहीं छुट्टी तो मिली
इंसेंसिटिव दोगे मुझे?
मैं
जाती है उस दिन और और क्या है
अब भाई बंगाल में अगर पल्लवी जी बोले कि आप वोट डालिए और मेरे साथ सेल्फी खिंचाइए तो
फिर बोलूंगा ये लोकतंत्र ये लोकतंत्र है या इंसेंटिव का मतलब प्रलोभन होगा
हम्म।
लोग क्या नहीं आएंगे क्या पल्लवी जी वोट डालने के
और चुनाव में प्रलोभन
ना
लिए?
दे नहीं सकते भूपेन।
मैं तो आऊंगा अगर मैं बंगाल में वोट होता, पल्लवी के साथ सेल्फी खींचेगी, वोट डालिए पल्लवी के साथ सेल्फी, क्या बुरा है इसमें?
आप चलिए।
<laughs> बढ़िया रहेगा ये।
अब बंगाल बंगाल में तो सिर्फ एक ही स्टेट बचा है भूपेन जहाँ पे हिंसा हो रही है, सिर्फ एक ही स्टेट बचा है जहाँ चुनावी हिंसा हो रही है।
बंगाल में 82 82 से 92 हो जाएगा।
हम बिहार से हिंसा खत्म हो गई, यूपी से खत्म हो गई, एक बंगाली बचा हिंसा हो रही है। हिंसा के बाद भी लोग आ रहे हैं, यही तो लोकतंत्र की ताकत है।
लोग आ रहे हैं।
पर दूसरी तरफ तस्वीर कश्मीर की भी है जहाँ पे लो वोटर टर्नआउट भी है। तो हिंसा मुझे नहीं
हाँ वो देखिए वो समस्या अलग है, वो बहुत
नहीं वो वो लो वोटर टर्नआउट भी वहां पे एक संकेत दे रहा है।
लग, मुझे नहीं लगता अगर हम पर किशोर मैं बार बार वही बात करूँ कि अगर हम बात कर रहे हैं बेंगलुरु की या मुंबई की कि हम इंसेंटिव देंगे वो आएंगे, क्या वहाँ के लोग चाहते भी हैं इंसेंटिव?
संकेत देता है।
आई मीन अगर उनको अगर सिंपल सी बात मैं फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट दूंगा, अरे जो लोग लाखों में खेलते हैं उनको क्या फिफ्टी परसेंट का देंगे? तो आई थिंक वो इनकलकेट होता है। अगर आपके पेरेंट्स बोलते हैं कि नहीं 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 आज हमें तैयार होकर निकलना है, तो बच्चे भी वही चीज़ सीखते हैं। कर रही है उसको करने दो थोड़ी देर।
एक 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 पॉइंट ये भी आता है कि कहा जाता है कि वोटिंग परसेंटेज तब बढ़ता है जब कुछ उसमें पर्पस दिखता है। जैसे 2014 में ऐसा लगा कि एक नरेंद्र मोदी एक कैंडिडेट बनकर आए हैं, एक नई तरह की सरकार है, एक नई होप है, एक नया नया विजन है और मतलब देश बदलेगा उस तरह से होगा, तो उसमें शायद ज़्यादा एक लोग निकल कर आए।
ये भी है।
अब या तो वही नरेंद्र मोदी कंटिन्यू कर रहे हैं या जो बाकी जो अल्टरनेटिव्स हैं वो पुराने सब ट्राइड एंड टेस्टेड है, लोगों ने देख चुके हैं। तो वो एक नॉवल्टी वैसी वाली नहीं है कि ऐसा कुछ गाड़ी में कोई नया रास्ता पकड़ने वाली बात या उसमें कुछ चलते इंजन में नया कोयला डालने वाली बात नहीं है। तो वो शायद वो भी एक असर डाल रहा हो।
ऐसा ना कि हर कोई एपथी की वजह से वोट डालने नहीं जा रहा है, ये भी सच नहीं है।
नहीं, एपथी नहीं, उतना तो मेंटेन है ना।
बहुत नहीं, हाँ नहीं, नहीं मैं ये कह रहा हूँ, नहीं मैं ये कह रहा हूँ कि हमको आगे सोचने के लिए कि व्हाट आर द रीजंस, क्यों नहीं जाते हैं लोग।
देखिए पिछली बार जितना तो है।
जैसे मैंने कहा बहुत लोग जो है गाँवों से आके शहरों में काम करते हैं, या कुछ कुछ दिन तक, कुछ महीने तक मैं बॉम्बे में था, मेरे वोट जो है दिल्ली में, अगर मैं बॉम्बे में अगर बेस्ड होता तो दिल्ली में मेरे वोट छूट जाती, राइट। तो ये सब जो है दिक्कतें क्या होती हैं। फिर नाम कार्ड है, लिस्ट में नाम नहीं है, ये सब जो दिक्कतें होती हैं, ये सबको कैप्चर करने के लिए हमारे पास कुछ है ही नहीं। जैसे यूएस में है इलेक्शन लैंड करके, वो it is the initiative by all media houses where they invite people who are not been able to vote to register why, what are the दिक्कतें क्या हैं, इसका एक रजिस्ट्री होता है। It's almost a national registry, it's a free ये ओपन सोर्स वाला है।
हाँ, मतलब ये भी तो पॉइंट है ना, आप जो कह रहे हैं कि ज़रूरी नहीं है कि लोग एक, एक मुंबई की बात छोड़ दीजिए, लेकिन ज़रूरी नहीं है लोगों ने इसलिए वोट न दिया हो क्योंकि वोट देना ही नहीं चाहते।
ऐसा कुछ हम करें, करेक्ट,
मेरा मेरा मत ये है कि सरकार को अगर हम भारत जैसे बड़े देश में अगर हम 2024 के चुनाव में अगर हम ये सोचते हैं कि 90 प्रतिशत तक अगर मतदान होना है तो साहब देखिए इलेक्टोरल रिवीजन वगैरह जहां तक आप पहुंच सकते हैं तो वो आप पहुंच गए।
हम्म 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 वो हो गया
इससे आगे बढ़ने के लिए आपको दो चीज़ें करनी पड़ेंगी। एक तो जो वेंकट ने जो माइग्रेंट वर्कर की जो बात की, उस सवाल को आप कैसे, उसका उसका क्या सोल्यूशन है, क्या समाधान है कि कहीं से भी आप वोट डाल सके, ताकि मुझे लगता है ये जो, जो, जो जैसे आपने जो किस्सा बताया, मैंने जो किस्सा बताया, हो सकता है इस तरीके के लोग और ज़्यादा प्रोत्साहित होंगे, उससे मत
कि कहीं से भी आप वोट डाल सकते।
तब तब जो है छुट्टी बंद हो जाएगी ना।
प्रतिशत बढ़ेगा।
फ्राइडे को अगर वोटिंग है, छुट्टी है, तो कोई डाल डालने नहीं जाता,
डिजिटल इंडिया है, अरे डिजिटल इंडिया में क्या फोन से नहीं हो सकती क्या वोटिंग?
हम्म
छुट्टी मनाने निकल जाते हैं, नहीं तो।
ऐप में, ऐप के थ्रू वोटिंग नहीं हो सकती क्या किशोर जी? ये भी सोचने की जरूरत है।
अंगूठा पकड़ के जबरदस्ती आपका लगवा दिया जाएगा उस ऐप में। और ऐसे ऐसे गांव हैं अभी इस देश में जहां ये होता है। खैर उम्मीद ये कि आ, ऐसा अगर कहीं भी हो रहा है तो वो ना हो, लेकिन बटन दबाना है देश बनाने के लिए, ये देश तक संदेश जाए, यही हमारी भी कोशिश है। और ये कोशिश कामयाब हो, बचे हुए चरणों में कामयाब हो, और आने वाले दिनों में अलग अलग चरणों के चुनाव में, अलग अलग राज्यों के चुनाव में, और जैसा भूपेंद्र ने कहा देश के चुनाव में भी बटन दबाने से देश कैसे बनता है ये सब जान जाएं, तभी देश बनेगा। Button Dabao Desh banao.